गुड मॉर्निंग एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आपका इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं और इस Biology Capsulecourse में हम लोग सारा का सारा चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। 10 जनवरी से शुरू हुआ है और 10 अप्रैल तक चलेगा ये सीरीज़। तो आप सबको बिल्कुल रेगुलर रहना है, एक भी क्लास मिस नहीं करना है और आप देखेंगे कि आपका पूरा का। तो yes, we are live now on Unacademy, on an YouTube और, uh, या तो yes, we are live now on YouTube और uh, हम लोग यहाँ पे आज नया चैप्टर शुरू करेंगे, that is Human Reproduction. फटाफट से ज्वाइन हो जाइए। ओके चलिए, तो uh, अभी आप नए हैं इस चैनल में तो इस चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा। ये जो रेड कलर का बटन है इसे दबा दीजिए और ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आप एक भी क्लास मिस ना करें, ये भी क्लास मिस ना करें, है ना, आपसे एक भी क्लास मिस ना हो पाए। और रैपिड रिवीजन नोट्स कल uh, मैंने डाला हुआ था, चार बजे करीब uh, मैंने रैपिड रिवीजन नोट्स डाला था और आप सबने डाइजेशन वाला चैप्टर डाला था, तो डाइजेशन वाला चैप्टर I hope कि आपने पढ़ा होगा। और हम लोग डेली सुबह नौ बजे अनअकैडमी पे चैप्टर वाइज पीवाईक्यू और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहता है, आप सबको ज्वाइन होना चाहिए, ठीक है। बहुत सारा बैकलॉग है तो आप रेगुलर आइए, बैकलॉग ख़त्म होगा। और डेली हम आठ बजे डेली हम आठ बजे यूनिट वाइज मॉक टेस्ट रहता है। नेक्स्ट मंथ हम लोग फुल मॉक टेस्ट करने वाले हैं, तो आप यहाँ से आने शुरू कर दीजिए। अगर आप मेरे पर्सनल गाइडेंस में पढ़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं आपको थॉरली हर एक चैप्टर अभी से ख़त्म कराऊं, तो आप Subscription ले सकते हैं प्लस का, जहां पे तीन महीने का Subscription अगर लेंगे तो आपको एक महीने एक्स्ट्रा मिलेगा। कोड में Dr S K Singh लगा दीजिएगा तो आपको मेरा मेंटोरशिप मिल जाएगा। कोड में Dr S K Singh लगा देंगे तो आपको मेरा मेंटोरशिप मिल जाएगा। तो शुरुआत करेंगे Human Reproduction और कमाल का चीज़ करने वाले हैं। फटाफट से ज्वाइन हो जाइए और शुरू करते हैं Human Reproduction बिना किसी देरी के साथ। तो देखिए, रिप्रोडक्शन आपको मैंने बताया था कि रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है। रिप्रोडक्शन का सीधा सा मतलब ये होता है कि किसी भी ऑर्गेनिज्म से कोई नया ऑर्गेनिज्म आ जाए तो that is called reproduction, उसी को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं, राइट। तो ये बायोलॉजिकल प्रोसेस है, this is a biological process. सबसे पहले ये बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें प्रोसेस है जिसमें किसी भी ऑर्गेनिज्म से ऑर्गेनिज्म से, चाहे कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, किसी भी ऑर्गेनिज्म से कोई न्यू ऑर्गेनिज्म डेवलप होता है। तो अब रिप्रोडक्शन के लिए आपको क्या चीज़ चाहिए कि कोई एक पहले से एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म चाहिए। बिना एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिज्म से कोई नया ऑर्गेनिज्म कभी भी नहीं आएगा। तो पहले से कोई ना कोई ऑर्गेनिज्म चाहिए तभी उससे नया ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होगा, राइट। रिप्रोडक्शन कहीं ना कहीं कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़रूरी है। कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ को मेंटेन करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर रिप्रोडक्शन किसी भी स्पीसीज में ना हो, इसका मतलब ये होता है कि वो स्पीसीज धीरे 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 विलुप्त हो जाएगा, धीरे धीरे समय के साथ आ, आ, वो विलुप्त हो सकता है, समय के साथ उसके सारे चीज़ ख़त्म हो सकते हैं, तो धीरे धीरे वो विलुप्त हो सकता है। तो इसलिए आपको कंटिन्यूटी ऑफ स्पीसीज किसी भी किसी भी कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ एक कह सकते हैं या स्पीसीज कह सकते हैं। अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म को अगर आपको उसके लाइफ को मेंटेन करना है या उसके स्पीसीज को मेंटेन करना है तो मतलब रिप्रोडक्शन का होना बहुत ज़रूरी है। रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ मेंटेन कभी नहीं हो पाएगी, स्पीसीज मेंटेन नहीं हो पाएगी। अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म विलुप्त हो रहा है या एक्सटेंट हो रहा है, इसका मतलब ये है कि उसको आ, उसके अंदर रिप्रोडक्शन रेट बहुत कम है या ना के बराबर है। तो अगर वो ऑर्गेनिज्म है वो मरेगा, क्योंकि कोई भी चीज़ इमोर्टल नहीं है, तो वो मरेगा तो उससे कोई नया चीज़ नहीं आएगा, तो फिर तो वो तो धीरे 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 अर्थ से डिसअपियर हो जाएगा, राइट। तो रिप्रोडक्शन का होना बहुत ज़रूरी है। तो जैसे कि अच्छा, ये जो है रिप्रोडक्शन है एक एक्सक्लूसिव कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर नहीं है। This is not a not a exclusive characteristics feature of characteristics feature of feature of features of living organism. ये लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक्सक्लूसिव कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर ह्यूमन का देख लीजिए, they are called infertile couple. शादी हुई, एक साल हो गए, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, फिर भी मतलब नहीं हो पा रहा कुछ, है ना, नहीं हो पा रहा, तो मतलब लिविंग होने के बाद भी उनमें मोड ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं हो रहा। The sexual activity is different, समझ में आ रही बात? The sexual activity is different. आप कितने भी सेक्सुअल एक्टिविटी कर लो, बट द रिप्रोडक्शन काउंट होता है। दुनिया यही देखती है कि उससे कोई नया आया नहीं आया, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, वो कोई नहीं पूछने वाला है। तो sexual activity is different, the reproduction is different, because reproduction एक बहुत बड़ा टर्म है जिसके अंदर सेक्सुअल एक्टिविटी आती है। तो infertile couple although they are living, living होने के बाद भी उनमें मोड ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं देखा जाता है। म्यूल uh, हैं, uh, मतलब कि इनफर्टाइल कपल्स हैं, हनी बी हैं, तो ये सारे चीज़ में रिप्रोडक्शन नहीं देखा जाता है। अच्छा, तो हम रिप्रोडक्शन में क्या करने वाले हैं, आपको ओवरव्यू थोड़ा बताऊं तो हम पढ़ने वाले हैं एक ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है, ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे। अब एनसीईआरटी में क्या है कि जैसे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को पढ़ाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, और अब देखेंगे कि फिर स्टार्ट हो जा रहा है फीमेल, फिर मेल, फिर फीमेल, ये क्या भाई साहब। तो हम बहुत सीक्वेंस से पढ़ेंगे, पहले मेल करेंगे, फिर हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को पढ़ेंगे, ठीक है। मेल में हम पूरा स्ट्रक्चर्स को सबसे पहले डिस्कस करेंगे, कौन कौन से स्ट्रक्चर इसमें शामिल हैं। फिर गैमीट कैसे बनता है, गमीटोजेनेसिस देखेंगे, गमीटोजेनेसिस देखेंगे। फिर स्पर्म कैसे बनना, कैसे क्या हुआ उसके बारे में देखेंगे। यहाँ पे भी हम स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे, गैमेटोजेनेसिस देखेंगे, फिर ओवम कैसे बना ये करेंगे, ठीक है। अब once the sperm and ovum are form and that's called pre fertilization, है ना। प्री, क्योंकि फेजेस क्या है बेटा, यही है, प्री फर्टिलाइजेशन है। हमने सेकंड चैप्टर में भी पढ़ा था कि प्री फर्टिलाइजेशन होगा, that is a formation, formation and transport of, है ना, <coughs> formation and transport of, formation and transport of, transport of gamete, right, formation and transport of gamete, formation and transport of gamete. आज पिक्चर जो है अजीब इसलिए लग रहा, पता नहीं लाइट वेट कम हो गई है, है ना, इस वजह से ज़्यादा लग रहा होगा, मतलब इस वजह से लग रहा होगा शायद, मतलब लाइट की कमी के कारण शायद ऐसा हो रहा होगा, है ना। तो डिफरेंट मतलब लाइट कुछ एक दो कमी हो गई है, इस वजह से शायद पिक्चर में थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, लाल लाल बिल्कुल। गुस्से से भी हो सकता है क्योंकि तुम लोग आते नहीं हो तो गुस्सा ही आ जाता है। तो transport of, transport of gametes के बारे में बात करेंगे, ठीक है। और फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, there is a fusion, fusion of gamete, है ना, fusion of gamete, fusion of gametes, ठीक है। फ्यूजन ऑफ गैमेट होगा, दैट इज कॉल्ड फर्टिलाइजेशन, ठीक है। Fusion of gamete is called fertilization, fusion of gamete is called fertilization. और पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, पोस्ट फर्टिलाइजेशन में, पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, there is a embryo, embryo, embryogenesis, embryo बनेगा, नया फीटस बनेगा, ठीक है, एम्ब्रियो बनेगा, नया फीटस बनेगा, ठीक है, एम्ब्रियो बनेगा, नया फीटस बनेगा। एक्चुअली लाइट <clears throat> थोड़ा सा डिफरेंट है, चलिए कोई नहीं, अब क्या कर सकते हैं, आज ऐसे ही काम चलाते हैं। चलिए, तो ये सारा चीज़ हम करने वाले हैं। तो आ, सबसे पहले हम स्ट्रक्चर के बारे में समझते हैं, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कैसे होता है उसके बारे में जानते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ध्यान दीजिएगा, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं, तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में सबसे पहले हम सेक्स ऑर्गन के बारे में पढ़ेंगे कि सेक्स ऑर्गन क्या होते हैं, ठीक है, तभी तो हमें समझ में आएगा रिप्रोडक्शन का मतलब। तो सेक्स ऑर्गन तीन प्रकार के होते हैं, एक को कहते हैं हम प्राइमरी सेक्स ऑर्गन, एक को कहते हैं हम सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन, और एक को कहते हैं हम accessory sex organ, accessory sex organ. तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कौन से ऑर्गन होते हैं, जो, अ, जिनके अंदर गैमेटोजेनेसिस होता है, जिसके अंदर गैमेट्स बनते हैं, ठीक है। तो primary sex organ, the, the gametogenesis are there, ठीक है, गैमेटो, गैमेटोजेनेसिस आर देयर, गैमेट बनेंगे। अच्छा, मेल के बाद बारे में बात चल रही है तो आप बताइए कि मेल के अंदर गैमेटोजेनेसिस को क्या कहते हैं, एवरीवन बेटा, मेल के अंदर गैमेटोजेनेसिस को क्या बोलते हैं, स्पर्मेटो, स्पर्मेटोजेनेसिस यानी स्पर्म बनेगा, स्पर्म बनेगा। और स्पर्म कहाँ बनता है? टेस्टिस के अंदर। स्पर्म कहाँ बनता है? टेस्टिस के अंदर। तो टेस्टिस क्या हो गया हमारा? प्राइमरी सेक्स ऑर्गन हो गया। क्यों? क्योंकि उसके अंदर गैमेट बन रहे हैं, स्पर्म बन रहा है। सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन के अंदर सारे के सारे डक्ट आते हैं। डक्ट का मतलब होता है पाइप आता है, पाइप। और बेसिकली ये डक्ट और पाइप क्या करेगा, ये डक्ट और पाइप क्या करेगा कि मेल जो गैमेट है यानी स्पर्म है उसको बाहर निकालेगा, बॉडी से बाहर निकालेगा। तो they are important for the transport, they are important for the transport of gamete, है ना। किसके लिए इंपॉर्टेंट है बेटा? ट्रांसपोर्ट ऑफ गैमेट। गैमेट को बाहर निकालने में मदद कर, बना टेस्टिस के अंदर, बाहर धीरे धीरे निकलेगा, ठीक है। अब वही बाहर थोड़े ना निकालेगा, दूसरे ऑर्गन निकालेंगे, जिसके अंदर आता है हमारा वास डिफरेंस आता है, वास डिफरेंस आता है, वास इफरेंस आता है, ठीक है, एपिडाइडमिस आता है, एपिडाइडमिस आता है, एपिडाइडमिस आता है, पेनिस आता है। तो ये सारे के सारे हमारे क्या हैं बेटा? सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन है। तो secondary sex organ are concern for the, secondary sex organ are concern for the what? इसके अंदर पाइप होते हैं और उस पाइप से सारे के सारे गैमेट बॉडी से बाहर निकल जाते हैं। एसेसरी सेक्स ऑर्गन में क्या होता है? हमारे ग्लैंड्स होते हैं। They consist of glands, right? They consist of gland. एक ग्लैंड रहता है जो स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा। अब स्पर्म टेस्टिस से बना, टेस्टिस में बना और टेस्टिस से बाहर निकलेगा और बाहर निकल के बॉडी तक, मतलब कि बॉडी से बाहर जाएगा, तो उस रास्ते में उसको न्यूट्रिशन चाहिए, है ना। तो they are providing the nutrition, nutrition to the, to the sperm, nutrition to the sperm. Sperm को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगा। इसके एग्जाम्पल क्या है बेटा? सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड। सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड, सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड। सबको समझ में आ रहा है? एवरीवन? श्वेता, जया, जया मतलब मैंने सेशन कल डाला था, उसने हाई लिख दिया, thank you so much Jaya. Kiran, Priyanka, Hemant, blood vessel of doctor S K Singh, Rajkumari, that's great, good. अब हम एक स्ट्रक्चर बनाते हैं that is called male reproductive system, ठीक है। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के एक स्ट्रक्चर बना के मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा और इसे समझने की कोशिश करिएगा। तो ये रेड कलर वाला है वो टेस्टिस है, ठीक है। और इस टेस्टिस को जो सपोर्ट करके रखता है, ये टेस्टिस को जो सपोर्ट करके रखता है, जैसे ये जो मैं कलर बनाया है मैंने, and this is, this colour is called dartos muscle, dartos muscle, इसे हम डार्टोस मसल कहते हैं, ठीक है, जो चारों तरफ से कवरिंग करता है। अब ये डार्टोस मसल क्या करेगा, इस टेस्टिस को ऊपर और नीचे एसेंड और डिसेंड करने की कोशिश करेगा, राइट। एसेंड मतलब ऊपर लेके जाएगा, नीचे लेके जाएगा, ऊपर लेके जाएगा, नीचे, अंदर ही अंदर, किसके अंदर वे, मतलब अरे समझो, तो ये स्क्रोटम है, मतलब ये स्क्रोटम एक थैली है, बैग है, और उसके अंदर टेस्टिस है, तो टेस्टिस ऊपर और नीचे जाता है जिससे टेम्परेचर फ्लक्चुएट होता है। तो डार्टोस मसल और pampiniform plexus, pampiniform plexus, pampiniform plexus, dartos muscle और पैम्पनीफॉर्म प्लेक्सस क्या करते हैं कि टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। They are important for the regulate, regulate temperature. और आपको पता है कि टेम्परेचर दो से दो दशमलव पांच डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है as compare to the body temperature. दो आ, जो ये टेम्परेचर आप देख पा रहे हैं, ये टेम्परेचर जो होता है बॉडी से कम होता है। बॉडी से क्या होता है बेटा? कम होता है। तो ये टेम्परेचर जो है बॉडी से कम होता है करीब दो से दो दशमलव पांच, ठीक है। And this come temperature is very important for the spermatogenesis. कम कौन कर रहा है बेटा? कम कौन कर रहा है हमारा? डार्टोस मसल कर रहा है, पैम्पनीफॉर्म प्लेक्सस कर रहा है। क्लियर है सबको? अब यहां देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहां पे टेस्टिस के अंदर बहुत सारे छोटे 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 आपको के क्या नजर आएंगे, they are called seminiferous tubules. ये क्या होते हैं हमारे? सेमिनी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं। अब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के ऊपर छोटे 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 मेल जर्म सेल्स होते हैं, है ना, छोटे छोटे मेल जर्म सेल्स होते हैं। मैं इस वाले स्लाइड पे बढ़ाता हूं। तो ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं, सारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं, इसके ऊपर छोटे छोटे क्या होते हैं हमारे मेल जर्म सेल्स होते हैं। They are called male germ cell. अब फंडा समझना इंपॉर्टेंट है, अगर आप कंसेप्ट समझ जाते हो तो कोई भी क्वेश्चन बड़ी आसानी से हो सकता है। तो मेल जर्म सेल होता है, they are called male germ cells, and this male germ cells जो होता है दे आर इनर्वेटेड. जैसे मान लीजिए कि कोई बॉय प्यूबर्टी स्टेज में जाता है, प्यूबर्टी स्टेज में जाता है, तो प्यूबर्टी की स्टेज क्या होती है बॉय के अंदर? तेरह से पंद्रह साल, तेरह से पंद्रह साल, ये वेरी करती है but most of the time तेरह से पंद्रह साल में प्यूबर्टी आ जाती है, राइट। प्यूबर्टी जैसे ही होगा तो the pituitary gland activated, pituitary gland क्या हो जाएगा? एक्टिवेट हो जाएगा, और pituitary gland start secreting FSH, that is called follicle stimulating hormone. This follicle stimulating hormone act over the male germ cell. ये मेल जर्म सेल के ऊपर इनर्वेट करेगा, उकसाएगा। जैसे आप लोग अपने दोस्तों को उस्काते हो कि अरे साढ़े ग्यारह बजे क्यों नहीं आ रहे हो Biologycapsulecourse में, हाँ आओ आज आके देखो, तो ऐसे ही उस्काएगा। और उस्काने से क्या करेगा, जो मेल जर्म सेल है, मेल जर्म सेल है, मेल जर्म सेल है, वो क्या होगा बेटा, डिफरेंशिएट होके स्पर्म बनाएगा। क्या बनाएगा? स्पर्म बनाएगा। तो basically the site of spermatogenesis के बारे में बात करें कि आखिर कहां हो रहा है स्पर्मेटोजेनेसिस, साइट की बात करें, साइट ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस, तो आप क्या बताएंगे? साइट ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस क्या बताएंगे? Seminiferous, seminiferous tubules of testis, seminiferous tubules of testis. क्यों?
क्यों यहीं पे हो रहा है भाई साहब? क्यों यहीं पे हो रहा है भाई साहब? क्यों यहीं पे हो रहा है? क्यों यहीं पे हो रहा है? क्योंकि इसके अंदर मेल जर्म सेल्स होते हैं प्यूबर्टी स्टेज में। They can be innervated by the FSH which is released by the pituitary gland, और इनसे स्पर्म की प्राप्ति होती है, स्पर्म बन जाता है। अब सारे के सारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। This structure is called rete testis. Rete testis, इसे हम क्या बोलते हैं? रेटे टेस्टिस बोलते हैं। और रेटे टेस्टिस से एक पाइप निकलता है। This pipe is called vas efferens. Vas efferens इसे कहते हैं। They are called vas efferens. अब यहां पे क्या होता है कि यहां पे एक छोटा सा क्वाइल्ड स्ट्रक्चर मिलेगा जो टेस्टिस के अंदर तो नहीं होगा, कैविटी के अंदर हो सकता है। And this cavity is called scrotum which is called epididymis. इसको हम क्या बोलेंगे? एपिडाइडिमिस। एपिडाइडिमिस में क्या होगा, यहां देखते रहते हैं, यहां इस स्लाइड में बहुत सारे चीज देखते रहते हैं। तो एपिडाइडिमिस ऐसे घुरचीला स्ट्रक्चर है, घुरचीला स्ट्रक्चर है। बचपन का दिन याद करो, जैसे मम्मी पापा तुम्हें कहीं लेके जाते हैं घुमाने, तो एक कुछ ऐसे गुफा रहता है ना, उसमें तुम खो जाते हो, यहाँ से वहां, यहाँ से वहां निकलते रहते हो ना, फिर धप्पा बोलते हो, धप्पा पापा, है? गए हो कि नहीं गए हो? गए हो ना। तो ऐसे ही स्पर्म जो होता है यहाँ ट्रैवल करना शुरू कर देता है, यहाँ आया, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर ऐसे ऐसे करते करते इसके अंदर मोटिलिटी वाली भावना जागृत हो जाती है। इसको जो है आ, मतलब कि मोबाइल हो जाता है, बहुत तेजी तेजी से भागना शुरू हो जाता है। तो जो ये एपिडाइडमिस है, एपिडाइडिमिस है, इसके अंदर क्या होता है, motility of, motility of sperm देखा जाता है। मोटिलिटी ऑफ स्पर्म देखा जाता है, उसके अंदर मोटिलिटी देखा जाता है ना। इसके अंदर क्या देखा जाता है बेटा? मोटिलिटी देखा जाता है। क्यों? क्योंकि ये हाईली हाईली क्वाइल्ड होते हैं, हाईली क्वाइल्ड होते हैं और sperm gain motility inside it, sperm sperm gain motility inside it. आपको लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है, आपके लिए मैंने बहुत ही बेहतर तरीके से लिखा हुआ है बेटा। ये देखो, इस इंडिया का सबसे बेहतरीन notes, yes my dear, it is India का सबसे बेहतरीन नोट्स है बेटा। ये सारा चीज मैंने आप सबके लिए लिखा है, ठीक है। और इसी में से क्वेश्चन आएगा, चाहे वो NEET 2023 हो, 24 हो, 25 हो, 26 हो। This notes is totally totally based on the NCERT. ये पूरा का पूरा एनसीईआरटी इसमें टच रखने की कोशिश की गई है, है ना। और जितनी भी चीजें हैं उसे फ्लो चार्ट से समझाने की कोशिश की गई है कि आप फ्लो चार्ट से उसे अच्छे तरीके से समझ पाएं, सीख पाएं, सारे मैकेनिज्म को अच्छे तरीके से जान पाएं। हर चीज को बड़े ही बखूबी से यहाँ पे दिखाया गया है। मतलब everything, even the erection of penis is also well explain with the help of flow chart, right. तो बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेने की जरूरत है। I will share on in share on the टेलीग्राम, ठीक है, टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। सीधा डायरेक्ट इसे प्रिंट आउट लीजिए और कलर लेंगे तो ओए होए, कलर लेंगे तो और मजा ही आ जाएगा। मतलब कलर लेंगे तो भाई साहब इसको कोई बीट कर ही नहीं सकता है ना। कोटा हो, पोटा हो, दिल्ली हो, राजस्थान हो, कोई भी हो, इससे कोई मतलब देखो ओवरी के अंदर क्या क्या इवेंट हो रहे हैं, सारा फ्लो चार्ट है, पूरा एकदम फ्लो चार्ट। तो इसमें मेहनत किया है बेटा, पूरा जान लगा दिया है। इस ओवरी के अंदर बिल्कुल घुस के देखेंगे कि क्या चल रहा है, क्या चल रहा है इस ओवरी के अंदर, समझ रहे हो। तो एक एक डायग्राम पूरा ओवरी के अंदर कैसे क्या क्या किया गया है, ओवरी के अंदर क्या क्या हो रहा है, है ना। क्वेश्चन भी डाले हैं, क्वेश्चन तो हम खैर अनअकैडमी पे डिस्कस करेंगे, लेयर के बारे में, यूट्रस के बारे में, वजाइना के बारे में, मतलब ऐसा नोट्स तुम कहीं नहीं देख पाओगे। ब्रेस्ट कैसे डेवलप होता है, है ना, ब्रेस्ट कैंसर क्यों हो जाता है, ब्रेस्ट कैंसर के क्या कारण है, मतलब कमाल, सुपर डुपर हिट वाला ये है, ठीक है। तो आपको कोई भी चीज लिखने की अभी जरूरत नहीं है, है ना। ये सारा नोट्स मैं दे दूंगा, फल खाली समझ जाइए, बिल्कुल समझ समझ के दिमाग के अंदर फिट कर लीजिए पूरा, ठीक है। आपको लिखने की एक भी चीज जरूरत नहीं पड़ेगी, ये सारा मैं आपको दे दूंगा, ठीक है जी। आप कहाँ जाओगे आगे, चलिए तो समझते रहिए बेटा। तो यहां देखिए जरा, <clears throat> तो epididymis motility of sperm and highly coiled sperm gain motility inside it, sperm यहां पे मोटिलिटी गेन करता है। अब यहां आ जाते हैं तो रेटे टेस्टिस होगा, अच्छा एपिडाइडमिस हो गया। अब यहां पे क्या होता है कि इस एपिडाइडमिस से, इस एपिडाइडमिस से एक ट्यूब निकलता है, और इस ट्यूब का नाम बेटा बताएं सारे लोग, इस ट्यूब का नाम बताइए, इस ट्यूब का नाम बताइए। They are called vas deferens, they are called vas deferens. अच्छा एक चीज और है, अगर मैं इस नोट्स को प्रिंट आउट कर दूं, कलर प्रिंट आउट करके बेचना शुरू कर दूं, तो क्या ये बिकेगा कि नहीं बिकेगा? यस या नो? ये बिकेगा कि नहीं बिकेगा भाई साहब? हर एक टॉपिक के बाद क्वेश्चन भी है तो बहुत तगड़ा बिकेगा, मतलब बेचेंगे नहीं। क्यों नहीं बेचेंगे? क्योंकि हम कुछ और करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि भारत का हर एक बच्चा पढ़े लिखे, डॉक्टर बने और अपने इस भारत का नाम रोशन करे। इसमें मेरे लिए जीरो परसेंट मतलब कुछ भी लालच नहीं है। मैं बेचने नहीं आया हूँ, मैं समझाने आया हूँ, मैं खड़ा होकर पढ़ा रहा हूँ, तो मैं आपके लिए हूँ और आपको डॉक्टर बनाने के लिए हूँ, और कुछ भी नहीं लालच है मुझे, ठीक है। तो मैं अगर चाहता तो बहुत बेच के एक पैसा कमा लेता, बट नहीं। आपको पता भी नहीं होगा, एक चीज़ और भी बता देता हूँ, जो मेरी बीट द NEET बुक थी मैंने बंद करा दिया। मैंने कहा नहीं मत बेचो, हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करा देंगे अनअकैडमी पे, इससे ज़्यादा। दो चार मैसेज आए थे और मुझे बड़ा पता नहीं, मैं पता नहीं सही मेंटली बड़ा अजीब इंसान हूँ, मुझे आपके एक एक मैसेज का बड़ा प्रभाव पड़ता है मेरे मन के ऊपर। शायद मेरे लिए बहुत कमी, मतलब मेरे ये एक ड्रॉबैक समझ लीजिए। तो दो तीन मैसेज आए थे मेरे पास कि सर आप इसका पीडीएफ मुझे भेज दीजिए, मेरे पास पैसे नहीं हैं सात सौ रुपये कि मैं आपके बुक को ख़रीद सकूं। ऐसे मैसेजेस आए थे, तो मैंने पब्लिशर से कह के बंद करा दिया। मेरा पिता कितना नुकसान हुआ, मैं आपको नंबर बता देता हूँ। मेरा नुकसान करीब दो लाख रुपए हुआ, ठीक है। बट इस नुकसान से कहीं ज़्यादा अच्छा है कि उन बच्चों का प्यार, आप सबका प्यार। आप सब, मैं कभी बाहर जाता हूँ किसी अनअकैडमी के इवेंट में या ऐसे कहीं बाहर गांव में घूमने, आप सबका प्यार देख के मुझे लगता है कि यार मतलब आपके लिए जितना भी किया जाए शायद कम है वो, ठीक है। तो, तो अगर मैं चाहता तो बहुत सारे चीज़ कर सकता था, बट नहीं, आप सबको डॉक्टर बनाना है और इसी साल बनाना है। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप सब रेगुलर आते हैं, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारे सीरीज चल रहा है, जो Biology Capsulecourse चल रहा है, ये हर बच्चा देखे, और ये सिर्फ आप कर सकते हैं क्योंकि आप सब रेगुलर स्टूडेंट हैं, इतने मेरे स्टूडेंट आते हैं, तो आप सब इस चीज़ को कर सकते हैं। बस इसे शेयर कर दीजिए प्लीज़। एक छोटा सा रिक्वेस्ट यही है कि हर बच्चे तक वो पहुंच जाए, ठीक है। इसमें व्यू का लालच नहीं है, ठीक है। नहीं भी व्यू आएंगे तब भी मेरी वीडियो आती है, व्यू का कोई लालच नहीं है। ये लालच है कि हर बच्चे तक पहुंचना चाहिए। तो आपका जो व्हाट्सएप का स्टेटस है, आप मतलब आपके दोस्त NEET की तैयारी करते होंगे या नहीं भी करते होंगे, तो कहीं ना कोई कोई और पासिस करेगा। अगर फेसबुक पर शेयर करते हैं या कहीं पे भी शेयर करते हैं या इवन फ़ोन करके बताते हैं, तो बहुत बड़ा ग्रेट हेल्प है। तो प्लीज़ इस चीज़ को थोड़ा सा सपोर्ट करना है आप सबको। चलिए, तो this is a vas deferens. तो वास डिफरेंस क्या होता है कि एपिडाइडमिस से निकलता है और हमारे एब्डोमेन के अंदर घुस जाता है, एब्डोमेन के अंदर घुस जाता है। इसी को कट करके बांध देते हैं और उसी को हम क्या क्या बोलते हैं? यस प्लीज कमेंट करके बताइए। हाँ जी बताइए, बताओ बताओ बताओ। <clears throat> आ, इसी को हम बोलते हैं वैसेक्टमी, राइट। तो ये टेस्टिस के थ्रू भी करा जा सकता है, मतलब टेस्टिस के थ्रू, क्योंकि टेस्टिस से ही निकल के ऊपर जा रहा है, और या तो ये एब्डोमेन से भी किया जा सकता है। ये जैसे ही यहाँ से आता है, यहाँ से आता है, तो इसको हम सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को यहाँ से मिटा देते हैं, है ना। तो ये देखिए, ये जैसे ही नीचे यहाँ पे आएगा तो ये पेनी, ये हमारा इजैकुलेटरी डक्ट है actually, this is a ejaculatory duct, ये इजैकुलेटरी डक्ट है, and this one is a penis, ठीक है, ये पेनिस हो गया।
तो कैसे इस प्रकार स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे जो स्ट्रक्चर होता है this is called seminal vesicle. इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? Seminal, seminal vesicle, seminal vesicle, seminal अरे वेसिकल। अब आइए सेमिनल वेसिकल के बारे में समझते हैं। सेमिनल वेसिकल के बारे में समझ, समझते हैं। तो सेमिनल वेसिकल जो होता है, पहले बात कि ये पेयर्ड होता है। पेयर्ड का मतलब कि दो जोड़ी होता है, दो होते हैं, है ना, दो होते हैं। क्या करते हैं ये? Seventy percent, seventy percent semen produce करते हैं। अब सीमेन क्या होता है भाई? अगर मैं स्पर्म को, अगर मैं स्पर्म को इस फोन के स्क्रीन पे रख दूं तो ये चल पाएगा भाई साहब? Although sperm having the head, although sperm having, अरे किसका मैसेज आ जाएगा भाई, although sperm having the tail, सब चीज इसके अंदर विद्यमान है, बट ये फोन पे चल नहीं पाएगा। का है? क्योंकि इसको मीडियम चाहिए, स्पर्म को मीडियम चाहिए, तभी ये चल पाएगा। गेटिंग माय पॉइंट? मतलब स्पर्म को मीडियम चाहिए तभी तो जाएगा। तो इस मीडियम कौन प्रोवाइड करता है? सीमेन करता है, ताकि स्पर्म भाग सके। तो ये 70% सीमेन जो होता है दे प्रोवाइड मीडियम, ये मीडियम प्रोवाइड करता है ताकि स्पर्म, स्पर्म भाग सके, स्पर्म की मोटिलिटी इन्हांस हो जाए। इसके अलावा इस सीमेन के अंदर फ्रक्टोज होता है जो ग्लूकोज का भाई होता है। जैसे हमारे यहाँ नाम रखा जाता है ना सुरेश, उसका भाई होगा तो महेश, फिर उसका भाई होगा तो गणेश, ताकि लोगों को पता चल जाए कि ये सेम वंशज के हैं, सुरेश मुकेश गणेश। ऐसे ग्लूकोज का भाई है फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज क्या करेगा? ये न्यूट्रिशन देगा। ये क्या करेगा बेटा? न्यूट्रिशन देगा, स्पर्म को न्यूट्रिशन देगा कि लो स्पर्म, लो फ्रक्टोज, लो पियो पूरा फ्रक्टोज और भागो तेज, है ना। इसके अलावा जो फ्रक्टोज होता है वो बहुत ही स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, हर एक ह्यूमन का फ्रक्टोज अलग-अलग होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल रेप विक्टिम में किया जाता है। किसी का रेप हुआ और, और रेप विक्टिम ने किसी दूसरे का नाम बोल दिया, नहीं इन्होंने किया है, इन्हीं को धर लो, पुलिस तो धर तो लेगी, पकड़ तो लेगी, बट मेडिकली वो डिस्प्रूव हो जाएगा, क्योंकि उसका स्पर्म और जो वजाइना के ऊपर फ्रक्टोज है और उसके अंदर जो बॉडी के अंदर फ्रक्टोज है वो डिफरेंस हो जाएगा, तो ऐसे नहीं फंसा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये न्यूट्रिशन देता है और रेप विक्टिम में, रेप विक्टिम में इसका बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि ये बहुत ही स्पीसीज स्पेसिफिक होता है। तो this is all about the seminal vesicle. यहां पे एक ग्लैंड होता है और जो मतलब कि सिंगल ग्लैंड होता है, they are called, uh, single gland, they are called single gland, और इस सिंगल ग्लैंड का नाम है प्रोस्टेट ग्लैंड। कौन सा नाम है इसका? Prostate gland, prostate gland. हालांकि प्रोस्टेट ग्लैंड का ओरिजिनल लोकेशन देखेंगे तो आपको दिखा देता हूं। ये देखिए बेटा, this is actually the prostate gland. देख पा रहे हैं, ये यूरिनरी ब्लैडर आ रहा है, यूरिनरी ब्लैडर जिससे यूरिन इकट्ठा रहता है, उसके नीचे हमारा प्रोस्टेट ग्लैंड रहता है। फिर ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन आप देख पा रहे हैं, this is called ejaculatory duct, इसको हम इजैकुलेटरी डक्ट बोलते हैं। समझ में आई बात? तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड जो होता है ये क्या करता है, ये सिक्रीट करता है citric acid, citric acid, acid phosphatase, acid phosphatase, acid phosphatase, ठीक है, सिट्रिक एसिड और एसिड फॉस्फेटेज सिक्रीट करता है। और, और इससे क्या होगा कि स्पर्म हाईली एक्टिवेटेड हो जाएगा, they become highly activated, highly activated, ये हाईली एक्टिवेटेड हो जाएगा, ठीक है, हाईली एक्टिवेटेड हो जाएगा और तेजी तेजी से भागना शुरू कर देगा। समझ में आ रही बात? और तेज तेज गति से भागना शुरू कर देगा। अब इसमें क्या होता है, प्रोस्टेट में एक और प्रॉब्लम होती है। प्रॉब्लम ये होता है प्रोस्टेट में कि जब आप फर्स्ट ईयर एमबीबीएस में जाएंगे तो एक बहुत कॉमन क्वेश्चन आता है एनाटॉमी का, एज चेंजेस इन प्रोस्टेट। ये क्यों बता रहा हूँ, थोड़ा सा समझिए जरा। एज चेंजेस इन प्रोस्टेट यानी प्रोस्टेट के अंदर एज में बदलाव, एज के साथ प्रोस्टेट के अंदर एज के साथ बदलाव देखा जाता है। मेल के अंदर सबसे ज्यादा कैंसर जो होता है ये हमारा प्रोस्टेट के वजह से होता है। ये प्रोस्टेट सबसे ज्यादा घातक होता है और इसी ये मतलब मेल के अंदर सबसे ऊपर है। फीमेल के अंदर ब्रेस्ट है तो मेल के अंदर प्रोस्टेट है। तो एज में बदलाव हो सकता है, हम आपको बताएंगे इसका सारा कारण कि जब प्रोस्टेट बड़ा हो जाता है तो they converted into the benign prostate hyperplasia, prostate hyperplasia, hyperplasia. ये कोई नहीं बता पाएगा बेटा, जो मेडिकल मेडिसिन पढ़ा होगा वही बता पाएगा। और जब वो बड़ा होने लगेगा तो कहीं ना कहीं हमारे यूरिनरी ब्लैडर को देखिए, ये ये यहाँ फोटो देखिए बेटा, this is a normal prostate, ठीक है, बिल्कुल यूरिनरी यूरिन आ रहा है, ये हमारा यूरेथ्रा है, यूरेथ्रा से आ रहा है। बट अगर इसमें कैंसर हो जाए, अब दूसरा डायग्राम देखिए, तो प्रोस्टेट अगर कैंसर हो जाए तो ये यहाँ पे क्या होगा कि बहुत सारा मांस बढ़ने लगेगा और कहीं ना कहीं आप देख पा रहे हैं हमारे यूरेथ्रा बिल्कुल श्रिंक हो जा रहा है, दब रहा है। यूरेथ्रा अगर दबेगा तो यूरिन नीचे जाएगा क्या? अरे हाँ या ना, नहीं जाएगा ना यूरिन, तो यूरिन ऊपर जाएगा, देख रहे हैं यूरिन ऊपर करेगा। अब इस यूरिनरी ब्लैडर को कौन कनेक्ट कर रहा है, ये क्या है? This is called ureter, इसको हम यूरेटर कहते हैं। ये यूरेटर है ना, और यूरेटर किससे अटैच है बेटा? यूरेटर किससे अटैच है? किडनी से अटैच है। समझ पा रहे हैं आप, किडनी से अटैच है। तो कहीं ना कहीं ये यूरिन जो है अब किडनी में जाने लगा, तो किडनी बिकम मोटा, किडनी क्या हो जाएगा? मोटा हो जाएगा। और अगर किडनी मोटा हो जाएगा तो इसे कहते हैं हम हाइड्रोनेफ्रोसिस, हाइड्रोनेफ्रोसिस। तो प्रोस्टेट के कारण आपका किडनी भी खराब हो सकता है, समझ में आ रही बात? तो किडनी भी खराब हो सकता है प्रोस्टेट के कारण, आपका किडनी भी खराब, अरे किडनी भी खराब हो सकता है, समझे? तो ये हमारे प्रोस्टेट की विशेषताएं हैं। विशेषताएं क्या हैं कि मतलब प्रॉब्लम है, ठीक है। अब हम बात करेंगे, तो हमने प्रोस्टेट देख लिया, यहाँ पे प्रोस्टेट देख लिया। अब प्रोस्टेट के बाद यहाँ पे एक छोटे छोटे एकदम चुन्नू से हमारे क्या होते हैं बेटा, काउपर्स ग्लैंड होते हैं। काउपर्स ग्लैंड, काउ नहीं होते, काउपर्स ग्लैंड होते हैं, या इसे बोलते हैं बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। क्या बोलते हैं बेटा? बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। अब एक काउपर्स ग्लैंड और बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड क्या करता है कि ये म्यूकस सिक्रीट करता है। कभी देखे देखे तो खैर नहीं है, मतलब आपने अगर मेल हो गए तो महसूस किया होगा कि यहाँ पे जो पेनिस के पास चिपचिपा फ्लूइड हो जाता है, ठीक है, एंड दिस चिपचिपा fluid is due to the Cowper's the Cowper's gland and bulbourethral gland. Basically क्या होता है कि during the sexual intercourse the Cowper's gland will be activated and secrete the mucus. इसे इंग्लिश में बोलना पड़ेगा, हिंदी में नहीं बोल सकते हैं। और म्यूकस सिक्रीट करेगा जिससे penis insertion will be easy, penis insertion will be ease, ease हो जाएगा, मतलब आसान हो जाएगा। अब यहां पे देखेंगे, यहां पे देखेंगे तो ये पेनिस के ऊपर, पेनिस के ऊपर क्या होता है, ये टिप होता है, इस टिप का नाम है ग्लैंस पेनिस, ठीक है, ग्लैंस पेनिस, ठीक है, they are called glans penis. इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, ग्लैंस पेनिस कहते हैं। और ग्लैंस पेनिस को जो कवर कर रहा है चारों तरफ से, उसे हम कहते हैं prepuce. They are called prepuce. Prepuce, prepuce का दूसरा नाम, प्रीप्यूस का दूसरा नाम बताओ बेटा, प्रीप्यूस का दूसरा नाम, प्रीप्यूस का दूसरा नाम। ये बच्चा भेज रहा है कि कोई मुझे नोट्स भेज दो यार, तुम्हारी जिंदगी बेटा नोट्स को डाउनलोड करने में ही खत्म हो जाएगी, यहाँ का नोट्स वहां का नोट्स, कंसेप्ट को समझ लो, दिमाग के अंदर फिट कर लो, नोट्स की कोई जरूरत नहीं है। प्रीप्यूस और इसे क्या बोलते हैं हमारा, फोर स्किन बोलते हैं, इसे फोर स्किन बोलते हैं। ये क्या होता है हमारा कि आ, मुस्लिम में कट कर लेते हैं, उनका ट्रेडिशनल होता है, अदरवाइज ऐसा ही रहता है। अच्छा, इस प्रीप्यूस के कारण कुछ चीजें बता रहे हैं आपको, है ना। अब मान लीजिए कि ये पेनिस है, मानना पड़ेगा भाई साहब, ये पेनिस है, ठीक है, ये पेनिस है, और ये हमारा पतला सा एकदम यूरेथ्रा है, ठीक है। इस पेनिस, इस ग्लांस पेनिस को जो कवर कर रहा है, ये काला वाला स्किन है, this one is a skin which is called foreskin.
एक बेस के ऊपर ध्यान दीजिएगा, बेस के ऊपर थोड़ा बड़ा चीज है, बेस के ऊपर एक ग्लैंड ऑफ, ग्लैंड ऑफ स्मेग्मा होता है, स्मेग्मा ये हम ही बता सकते हैं क्योंकि हमने एमबीबीएस किया है। हाँ, ग्लैंड ऑफ स्मेग्मा होता है। तो ये ग्लैंड ऑफ स्मेग्मा क्या करेगा, ये पूरे प्रीप्यूस के ऊपर एक फ्लूइड सिक्रीट करेगा, उसे हम कहते हैं स्मेग्मा, जिससे पेनिस के अंदर ऑर्डर जो आता है ना, बदबू या जो भी कह लें, तो उसकी वजह से स्मेग्मा के वजह से होता है, ठीक है। अब इस स्किन के वजह से स्मेग्मा टच होगा ग्लैंड्स के ऊपर, समझ पा रहे हैं आप, स्किन कवर है और यहां पे स्मेग्मा आ रहा है तो ये ग्लैंड्स के ऊपर टच होगा, उसे इरिटेट करेगा, <coughs> उसे इरिटेट करेगा और इरिटेट करने से धीरे धीरे इसके सेल खराब हो जाएंगे and there is causes the cancer of penis. तो the cancer of penis is more reported is Hindus. Hindus में होता है क्योंकि उनका मतलब, अ, प्रीप्यूस काटते नहीं है। मुस्लिम में कम होता है क्योंकि प्रीप्यूस पहले से उड़ा देते हैं, अब उड़ गया तो स्मेग्मा तो ऐसे ही नहीं आएगा, बस बच गए। और हिंदूज में ज्यादा होता है, ठीक है, हिंदूज में ज्यादा होता है। यमन फॉर यू आए हैं, कह रहे हैं कि GS biology centre, it is the best YouTube channel for biology, provide three D animation for NEET, you can check. अच्छा जी, हो गया तुम्हारा प्रचार, अब बेटा निकल लो नहीं तो हम निकाल देंगे तुम्हारा। मतलब हद होती है भैया। देखो हम बड़े ही, अ, वैसे इंसान हैं, अगर तुम कोई प्रचार करना चाहते हो हम बोल देंगे। और देखो बोलने से हमारे बच्चे तो जाएंगे नहीं, मतलब थ्री डी एनिमेशन देख के क्या ही करोगे जब तुम्हें कंसेप्ट ही समझ में ना आए, है ना। <laughs> हद होती है। खैर चलो, उसका भी बेचारे का मन रख लिया गया। तो ये पूरा हमारा प्रोस्टेट हो गया और पेनिस होने से हमने पढ़ लिया। अब आइए फटाफट से रिवीजन इससे कर लेते हैं, इस वाले नोट से कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, है ना, आगे बढ़ेंगे। तो हमने जैसे देखा कि, अ, primary sex organ, primary sex organ is called testis. फटाफट रिवीजन कर लेते हैं, हमने ये सब सबको अच्छे तरीके से समझा है। Secondary sex organ, they consist of duct और pipe which carry the, uh, sperm outside the body, vas deferens, vas efferens, penis. Accessory sex organ, they consist of the gland which provided the nutrition to the sperm, seminal vesicle और prostate gland, right? Male reproductive system के बारे में हमने देखा, अभी सारे स्ट्रक्चर्स को देख लिया, ठीक है। स्क्रोटम एक पाउच है, डीपली पिगमेंटेड है, ब्लैक कलर का होता है, that present outside the abdomen. Scrotum maintain the temperature two to two, two point five degree lower than, है ना, lower than body temperature, lower than body temperature. And this is also important for the normal spermatogenesis. Normal spermatogenesis के लिए जरूरी है, राइट।
इस inside the scrotal sac there is a dartos muscle and pampiniform plexus जो मैंने आपको समझाया था। Uh, ये कहीं ना कहीं they are important for the ascending and descending of ascending and descending of testis, जिससे टेम्परेचर स्लाइटली कम हो जाता है। नाउ टेस्टिस के बारे में हम बात करें अगर, तो testis is primary sex organ, क्योंकि वहां पे स्पर्म बनता है, स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। अर्ली फीटल लाइफ में टेस्टिस किडनी के पास बनता है। फिर जैसे मान लीजिए कोई लेडी प्रेग्नेंट है, ठीक है, तीन महीने पे पता लग जाता है कि उसके अंदर मेल है या फीमेल है। अगर वो मेल है तो उसके अंदर टेस्टिस बन जाएगा, तो टेस्टिस फीटस के अंदर किडनी के पास बनता है, धीरे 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 नीचे आना शुरू हो गया। मान लीजिए यहाँ पे किडनी है, भले ही मेरा चेस्ट है, मान लो किडनी, अब इसके ऊपर तो जा ही नहीं सकते हैं, समझ रहे हो, रेस्ट्रिक्शन है। तो ये धीरे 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 क्या होगा बेटा, नीचे आना शुरू हो जाएगा और नाइन मंथ तक पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा, ठीक है। नाइन मंथ तक पूरा का पूरा नीचे आ जाएगा, यानी स्क्रोटम में आ जाएगा। किसी भी कारणवश अगर नहीं आ पाता है, मतलब नहीं आ पाता है, तो क्या होता है कि फिर हम लोग जो है ऑपरेशन से उसे नीचे लेके आते हैं कि आओ भाई साहब नीचे आओ, ऊपर क्या कर रहे हो। एंड that जो अगर नीचे नहीं आ पा रहा है, that is failure to descend the testis into the scrotum, there is disease which is called cryptorchidism, right. तो अच्छा, टेस्टिस के अगर कुछ मतलब कि उसके उसके बारे में बात करें कि उसका मेजरमेंट क्या होता है, तो बड़ा आसान है याद करना। मान लीजिए टेस्टिस है तो यहां से लेके यहां तक दो से तीन होता है, फिर उसके बाद तीन से चार होता है, समझ रहे हो। तो अगर विड्थ देखें, विड्थ देखें तो दो से तीन सेंटीमीटर और पूरा लेंथ देखें तो तीन से चार सेंटीमीटर ये टेस्टिस का होता है, ठीक है। ये इसको याद करना बहुत ही आसान है। So during the fetal life the testis form, the testis are present in the abdomen, the testis is present in abdomen cavity and uh, they are slowly descend, they are slowly descend into the, into the scrotum before the childbirth. करीब दो ढाई सौ इसके अंदर टेस्टिकुलर लोब्यूल्स होते हैं, seminiferous tubules, seminiferous tubules, male germ cell, spermatogonia, ये हमने देखा था। तो दो से तीन सेंटीमीटर, अरे सॉरी चार से पाँच, सॉरी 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 दो से तीन, फिर चार होगा ना यहाँ पे, तीन के बाद चार आएगा, चार से पाँच, ठीक है, दो से तीन, चार से पाँच। तो लेंथ वाइज, लेंथ वाइज क्या होगा, लेंथ वाइज, लेंथ वाइज ये लेंथ अगर देखें तो चार से पाँच, विड्थ देखें दो से तीन। ये वाला फ्लो चार्ट मैंने आपको बताया था अभी कि ड्यूरिंग द प्यूबर्टी तेरह से पंद्रह साल में pituitary gland secrete FSH, they stimulate the male germ cell and sperm उससे बनता है।
ये वाला स्ट्रक्चर है। तो union of all the seminiferous tubules called rete testis, they carry the sperm which is called seminiferous tubules, vasa efferentia, TSF testis, this is important, ठीक है। टीएसएफ टेस्टिस मैं बना के क्या ही बताऊं, यहाँ पे कितना खूबसूरत बनाया है। तो ये प्रोजेक्टेड सेल्स जो आपको नजर आ रहे हैं, ये प्रोजेक्टेड सेल्स जो आपको नजर आ रहे हैं, they this projected cells are called Sertoli cell. इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, सर्टोली सेल कहते हैं। And this is also called nurse cell, इसे नर्स सेल कहते हैं। ये दो टाइप के हार्मोन को सिक्रीट करेगा, इनहिबिन और Mullerian inhibiting hormone, Mullerian inhibiting hormone. अब आइए समझते हैं इनहिबिन क्या करता है। इनहिबिन जो होता है कि जैसे आपको पता चल गया कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स है, ठीक है, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स है, उसके ऊपर मेल जर्म सेल्स है, और मेल जर्म सेल को इनर्वेट कौन कर रहा है, उसका कौन रहा है, एफएसएच। ज्यादा उसका देगा तो ज्यादा स्पर्म बन जाएगा, वो भी खतरनाक है, तो उसको सप्रेस करने का काम करता है ये हमारा इनहिबिन। मुलेरियन इनहिबिटिंग हार्मोन क्या होता है कि शुरुआती दौर में एक डक्ट होता है, उसे हम मुलेरियन डक्ट कहते हैं, and this Mullerian duct is converted to the uterus and vagina. अब यहां पे टेस्टिस है, टेस्टिस है तो मुलेरियन इनहिबिटिंग हार्मोन है, मुलेरियन इनहिबिटिंग हार्मोन है तो इनहिबिट मतलब रोकना, तो मुलेरियन जो डक्ट है हमारा उसे रोक देगा, जिससे पूरा का पूरा यूट्रस नहीं बनेगा, इसलिए मेल में यूट्रस नहीं होता है। तो M I H present in male, therefore unable to form uterus and vagina in male, uterus and vagina in male. समझ में आ रही बात? तो ये सारा चीज है। अब बात आती है इंटरस्टिशियल सेल्स की। यहां पे आप देख पा रहे हैं ये छोटे छोटे आपको सेल्स नजर आ रहे हैं जो सेल के बीच में है। सेल के क्या है बेटा, बीच में है, इसलिए इसका नाम होता है interstitial cells. They are called interstitial cells because they are lie in between the in between the Sertoli cell, therefore they are called interstitial cells. ठीक है जी, इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं। इंटरस्टिशियल सेल एंड्रोजन सिक्रीट करेगा which is called male male which is called male sex hormone. और मेल सेक्स हार्मोन के वजह से जो कैरेक्टर्स डेवलप होते हैं, जो कैरेक्टर्स आता है वो हमारे एंड्रोजन के वजह से आता है, जिसमें टेस्टिस का वॉल्यूम बढ़ना शुरू हो जाएगा, ठीक है, पेनिस का लेंथ बढ़ना शुरू हो जाएगा, एक्सियल हेयर आने शुरू हो जाएंगे, बॉडी पे हेयर आने शुरू हो जाएंगे, दाढ़ी मूछ आना शुरू हो जाएगा, आवाज में बदलाव होना शुरू हो जाएगा, एटीट्यूड बदल जाएगा, बिलीफ बदल जाएगा, एग्रेसिवनेस हो जाएगा। टेस्टिस एग्रेसिवनेस के लिए जाना जाता है। आप देखेंगे कि आपका भाई जो है आपसे बड़ा ही मतलब अजीब सा रहता है, है ना, एग्रेसिव है, कहीं भी किताब फेंक देता है, है ना, बुक फेंक देता है, चाय का बर्तन फेंक देता है, कप तोड़ देता है, है ना, जाके पड़ोसी को मार मुर के आ जाता है। क्यों? टेस्टिस जो है टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस करता है। एस्ट्रोजन इतना एग्रेसिव नहीं, एस्ट्रोजन आर वेरी शांत, एकदम आराम से। आपने देखा होगा कि आपकी बहन बड़ी शांत रहती है बेचारी, आराम से काम करती है, बर्तनों को उठा के रखती है, किताबों को सजा के रखती है, बिस्तर को बढ़िया से लगाती है, अपने बर्तन अपने कपड़ों को अच्छे से सजा कर रखती है, because the estrogen are not aggressiveness. Estrogen कभी भी एग्रेसिव नहीं है, ठीक है। तो ये सारा चीज है। तो हार्मोन का खेल है बेटा, और कुछ नहीं है, है ना, हार्मोन का खेल है। तो एपिडाइडमिस के बारे में हम जान चुके थे, they are a highly coiled structure, they are a highly coiled structure, ये हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर है। स्पर्म यहाँ पे मोटिलिटी गेन करता है, the sperm are gain motility over hit over here, और वास एफरेंस यहाँ से अराइज होता है लोअर पार्ट ऑफ एपिडाइडमिस से। Vas deferens they arising from the lower part of epididymis, ascent into the abdomen loop of urinary bladder, फिर वो यूरिनरी ब्लैडर तक चला जाता है। फिर हमारा इजैकुलेटरी डक्ट होता है, ठीक है, इजैकुलेटरी डक्ट होता है, इजैकुलेटरी डक्ट होता है। श्वेता जी आप जो लिख रहे थे हमने पढ़ लिया कि हमारा भाई तो बदमाश नहीं है, हो सकता है टेस्टोस्टेरोन की कमी हो या कंट्रोल में हो, दोनों में से कोई एक हो सकता है। तो, uh, they, uh, they, the urinary bladder extends through the penis and it is external opening is called urethral meatus, urethral meatus, ठीक है। चलिए अब पेनिस के बारे में बात करते हैं। तो ये AIIMS में क्वेश्चन आया है, ध्यान दीजिएगा, इसको यहाँ स्लाइड पे बता देता हूँ। तो पेनिस में क्या होता है कि पेनिस जो होता है इसके अंदर ये हमारा, आ, ये हमारा जो है इजैकुलेटरी, ये हमारा वो है डक्ट है, यूरेथरी, यूरेथ्रल मिएटस कह लो या इजैकुलेटरी डक्ट कह लो, इजैकुलेटरी डक्ट कह लो या इसे यूरेथ्रा कह लो, बात एक ही है, यूरेथ्रा कह लो, ठीक है। तो इसके चारों तरफ ध्यान दीजिएगा, इसके चारों तरफ ये जो है, इसके चारों तरफ ये जो है ग्रीन वाला जो है हमारा, ग्रीन वाला जो हमने बनाया है, इसके चारों तरफ ये जो है ये मसल होता है, इस मसल का नाम होता है कॉर्पस कैवर, कॉर्पस कैवर्नोसम, नोसम, स्पेलिंग देख लेना, कॉर्पस कैवर्नोसम। और इसके अंदर जो है बेटा, इसके अंदर, इसके अंदर जो है जो रहता है, जो पीला कलर से मैं बना रहा हूँ, पीला कलर से मैंने बनाया, इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं कॉर्पस, कॉर्पस एस्पोग्नोसम, कॉर्पस एस्पोग्नोसम। तो यूरेथ्रा का ओपनिंग यहीं पे होता है। ये NEET में, मतलब ये AIIMS में आया हुआ क्वेश्चन है कि यूरेथ्रा कहाँ ओपन होता है, तो कॉर्पस स्पोग्नोसम में ओपन होता है। तो जैसे ही कुछ सेक्सुअल सेंसेशन होता है, सेक्सुअल सेंसेशन होता है या थॉट के वजह से या आ, कुछ देखने की वजह से या जो भी चीज़ है, तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। जैसे पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होगा तो ज़्यादा ज़्यादा ब्लड इस मसल्स के अंदर आने शुरू हो जाएंगे, इसके अंदर बहुत ज़्यादा ज़्यादा ब्लड आने शुरू हो जाएंगे and the penis will be erect and ready for the copulation, तैयार है बिल्कुल। तो आ, आ, या तो this is how the sexual sensation और thought can be generated and the parasympathetic nervous system will be activated. Once the parasympathetic nervous system activated, the lot of blood supply in the muscles of the penis, loss of blood supply in the muscle of the penis, and finally the causes the erection of penis. Finally the causes the erection of penis. ठीक है, तो ये सारा का सारा चीज़ है। ठीक है, सेमिनल वेसिकल के बारे में हमने बात कर लिया, तो इसे मैं पढ़ाने वाला नहीं हूँ, ये सारा चीज़ मैंने बता दिया। प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में भी बता दिया। ये आपको ये समझना है कि एज के साथ इसमें बदलाव होता है। With the advancing age the the size shape of prostate will be changes, right? And this is in the male there is a high chances of prostate cancer. Male के अंदर high chances of prostate cancer है, जो कि मैंने डायग्राम आपको बताया है। बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड के बारे में, ये म्यूकस सिक्रीट करता है और म्यूकस के वजह से म्यूकस के वजह से ये अल्कलिन फ्लूइड भी सिक्रीट करता है और ये म्यूकस भी सिक्रीट करता है, जिससे लुब्रिकेशन ऑफ पेनिस होता है and they are ease for the copulation. Note करने वाली बात यह है कि NEET में तीन बार से भी ज़्यादा प्रश्न आया है। सिक्रीशन ऑफ दिस ग्लैंड, जितने भी ग्लैंड है, चाहे वो बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड हो, सेमिनल वेसिकल हो या कार्पस ग्लैंड जो भी है, सेमिनल वेसिकल हो, प्रोस्टेट ग्लैंड हो, इन सारे ग्लैंड्स जो होते हैं they secrete seminal plasma which contain the fructose, calcium and enzyme. NEET में बहुत बार क्वेश्चन आया है। Now we start with the gametogenesis यानी स्पर्मेटोजेनेसिस। अब समझिए जरा स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है। स्पर्मेटोजेनेसिस क्या होता है, तो देखिए स्पर्म के बनने के प्रोसेस को हम स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं, यानी formation of formation of formation of sperm is called spermatogenesis, right. कहाँ होता है ये? सेमिनी seminiferous ferrous tubules of tubules of testis में होता है। क्यों वहीं होता है? क्योंकि वहां पे मेल जर्म सेल यानी स्पर्मेटोगोनिया, मेल जर्म सेल का दूसरा नाम क्या है? <clears throat> स्पर्मेटो, स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया वहां होता है, इसलिए होता है। दूसरा, इसके लिए विटामिन ए एंड ई की ज़रूरत पड़ती है, तभी स्पर्म बन सकता है और तभी स्पर्म बन सकता है। तो इसमें प्रोसेस क्या है कि सबसे पहले हमारा स्पर्मेटोगोनिया जो मेल जर्म सेल था वो माइटोटिक डिफरेंशिएशन में जाएगा, यानी उसके अंदर माइटोटिक फेजेस होंगे, माइटोटिक डिफरेंशिएशन होगा, तो उससे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनेगा। Primary spermatocyte undergo the meiotic division और इससे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनेगा, और सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट फिर से मियोटिक डिवीजन होगा दूसरी बार, and they lead to the spermatid, जो राउंड राउंड स्ट्रक्चर होंगे, और स्पर्मेटिड जो होंगे हमारे स्पर्मेटोजोआ में कन्वर्ट हो जाएंगे। तीन टर्म है, इसको समझिए जरा। एक तो स्पर्मेटोजेनेसिस आपने सीखा, that is formation of mature sperm. एक होता है स्पर्मिएशन, आया हुआ क्वेश्चन है स्पर्मिएशन। स्पर्मिएशन का मतलब होता है कि जो ये रेटे टेस्टिस है, देख रहे हैं आप, ये रेटे टेस्टिस है, रेटे टेस्टिस से स्पर्म निकल के आगे जा रहा है, स्पर्म निकल के कहाँ जा रहा है, आगे जा रहा है। तो रेटे टेस्टिस से जब स्पर्म निकल के आगे जाएगा, आगे जाएगा तो उसी को हम कहते हैं स्पर्मिएशन, यानी release of, release of, release of sperm from, from, from seminiferous tubules, seminiferous tubules, seminiferous tubules, that is called spermiation. एक होता है हमारा प्रोसेस दैट इज कॉल्ड, एक तो हमारा स्पर्मिएशन हो गया, एक स्पर्मेटोजेनेसिस होगा, एक होता है स्पर्मियोजेनेसिस। ये स्पर्मेटो है, ये स्पर्मियोजेनेसिस होगा। स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब बताइए बेटा, स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब बताइए, जो राउंडेड राउंडेड स्पर्मेटिड चार बन रहे थे उससे फ्लेजिलेटेड स्पर्म बनेंगे, उसके अंदर फ्लेजिला आ जाएगा, उसके अंदर टेल आ जाएगा, तो दैट इज कॉल्ड स्पर्मियोजेनेसिस। जो rounded spermatid is converted into the flagellated sperm, that is called spermiogenesis, right. तो ये हमने देख लिया। अब hormone changes is very important, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है और ध्यान से बिल्कुल समझिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन आ सकता है। यहां देखिए जरा कि spermatogenesis initiate due to increase the gonadotropin hormone by the hypothalamus, यानी हाइपोथैलेमस जो है गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन सिक्रीट करेगा। अब हाइपोथैलेमस का हार्मोन बेसिकली किस पे एक्ट करता है, किस पे एक्ट करता है, यस प्लीज, पिट्यूटरी ग्लैंड पे एक्ट करेगा। तो वो पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करना शुरू करेगा, तो पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करेगा तो इससे पिट्यूटरी ग्लैंड दो हार्मोन प्रोड्यूस करेगा, एफएसएच और एलएच। कौन से हार्मोन प्रोड्यूस करेगा बेटा, एफएसएच और एलएच। अब ये एफएसएच क्या करेगा? एफएसएच जो होगा वो सर्टोली सेल पे काम करेगा और इससे स्पर्मेटोजेनेसिस को बनाने में मदद करेगा, है ना। स्पर्मेटोजेनेसिस जो एफएसएच है वो कहाँ करेगा? इस पे सर्टोली सेल पे काम करेगा और उससे स्पर्म बनाएगा। और एलएच जो है लेडिग सेल पे काम करेगा। कैसे याद करेंगे? L for LH, L for Leydig cell, L for LH, L for Leydig cell. तो एल जो होगा लेडिग सेल्स पे काम करेगा, उससे एंड्रोजन प्रोड्यूस होगा, एंड्रोजन प्रोड्यूस होगा। एंड्रोजन का मतलब, एंड्रोजन का मतलब कि वही टेस्टोस्टेरोन वाला हार्मोन जिससे, जिससे जो है मैक्सिमम, वही मतलब कि जिससे आवाज़ में बदलाव होना, जो चेंजेस आते थे वही चेंजेस है। ये स्ट्रक्चर है स्पर्म का, जहां पे आप देखेंगे कि स्पर्म चारों तरफ से प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से घिरा हुआ है। देख पा रहे हैं, ये चारों तरफ से क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से घिरा हुआ है। टिप को देखेंगे तो ये टिप के अंदर आपको एक्रोसोम नजर आएंगे और इस एक्रोसोम के अंदर बहुत सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं, हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं। और ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या करते हैं बेटा? हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या करते हैं? ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या करते हैं? हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या करते हैं बेटा? ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम जो है स्पर्म को पेनिट्रेट करने में मदद करते हैं। इसके अंदर देखेंगे तो ये न्यूक्लियस कंटेनिंग क्रोमोसोम मटेरियल, अगर मतलब कोई भी आ, जो है जो मैटरनल सॉरी पटर्नल कैरेक्टर है वो इसी की वजह से होता है, क्योंकि उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है। नेक का काम होता है क्लीवेज में मदद करना, क्लीवेज में मदद करना। नेक का काम होता है क्लीवेज में मदद करना, क्लीवेज में मदद करेगा, नेक क्लीवेज में मदद करेगा। और मिडिल पीस कैसे याद करेंगे? एम फॉर मिडिल पीस और एम फॉर माइटोकॉन्ड्रिया, जो कि न्यूट्रिशन भेजेगा। और ये टेल जो स्विमिंग में मदद करेगा, टेल जो है स्विमिंग में मदद करेगा। समझ में आ रही बात? समझ में आ गई? समझ में आ गया सारी चीज? नहीं समझ में आया? ठीक, चलिए। तो स्पर्म कंसिस्ट ऑफ, एक सेकंड, क्या मिट नहीं रहा, चलो। Sperm consist of acrosome. Acrosome जो होता है किससे मिलके बना होता है बेटा? Acrosome is made up of Golgi body, Golgi body से बना होता है। इसके अंदर बहुत सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम होते हैं जो फर्टिलाइजेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। कौन कौन से एंजाइम होते हैं? Acrosin, zonalysin, corona penetrating enzyme, hyaluronidase, hyaluronidase, right.
अब न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के बारे में बात करते हैं। न्यूक्लियस लाइट वेट होता है due to the loss of water and they contain the paternal genetic material, ठीक है। नेक में आता है हमारा प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल, डिस्टल सेंट्रियोल, जो क्लीवेज में मदद करेगा। मिडिल पीस में माइटोकॉन्ड्रिया होगा, जो माइटोकॉन्ड्रिया हमारे स्पर्म को एनर्जी देगा, ठीक है। टेल स्विमिंग में मदद करेगा, दैट्स ऑल, ठीक है। आगे बढ़े तो हमारा तो ह्यूमन मेल इजैकुलेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब स्पर्मेटो, जब कॉपुलेशन के समय जो मेल है करीब करीब दो सौ से दो सौ से तीन सौ मिलियन स्पर्म इजैकुलेट करते हैं क्वाइटस के टाइम। उसमें करीब करीब साठ परसेंट स्पर्म जो होते हैं नॉर्मल होने चाहिए, उनका शेप और साइज। अगर साठ परसेंट स्पर्म नॉर्मल नहीं होगा तो उससे कोई नया ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस नहीं होगा, नया ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस नहीं होगा, ठीक है। Semen analysis is important for the normal fertility. तो we can end up the male reproductive system. हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को बखूबी खत्म कर लिया है, ठीक है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को बखूबी खत्म कर लिया है। मज़ा आया बेटा, क्योंकि आप ही सब रेगुलर स्टूडेंट हो, बाकी तो सब भीड़ है। मज़ा आ गया। और <clears throat> इस वीडियो का लिंक अपने व्हाट्सएप पर ज़रूर लगाना प्लीज़, मतलब ये रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ, है ना। तो इस वीडियो का लिंक <clears throat> आप अपने <clears throat> व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगाना। तो आज के लिए रहने दें या कंटिन्यू करें, जैसे आप कहोगे वैसा हो जाएगा, बताइए। आज के लिए रहने दें या कंटिन्यू करें? हम्म। आज फ्राइडे है क्या? हाँ फ्राइडे, मंडे को क्लास हो गया। हम्म हम्म क्या करें, रहने दें, कंटिन्यू? हाँ आपकी इच्छा। हम्म, रहने, कंटिन्यू। चलिए फिर रहने देते हैं, आप प्लीज़ लगा लीजिएगा स्टेटस, मंडे को हम इसे ख़त्म करेंगे। Thank you so much, bye bye.